Hello students, welcome to Biomentors Classes Online. Today we are going to start with a new topic in our chapter and today's topic is supplementary units. और आज हम लोग ये जो supplementary units हैं इनका जो डिस्कशन है वो मेनली है आपका एंगल्स से रिलेटेड। किससे रिलेटेड है? एंगल्स, मतलब एंगल्स के मेजरमेंट के लिए हम लोग इनका यूज करते हैं। अब हमारे पास में जो एंगल्स होते हैं वो दो तरह के आपको एंगल मिलेंगे। एक होगा आपके पास में Plane angle और दूसरा आपके पास में आएगा solid angle. ठीक है, ओके। अब Plane angle तो वो एंगल है जो आपने नाइन टेन तक भी जूनियर क्लासेस में पढ़ा है। जैसे आपने एक ट्राइंगल बनाया, ये ट्राइंगल बनाया, यहां पर ये एंगल लिख दिया थीटा। ठीक है, सो मान के चलो ये साइड है थ्री, ये साइड है फोर, ये साइड है फाइव, तो ये थीटा कितना होगा? तो भैया ये थीटा आएगा आपके पास में थर्टी सेवन डिग्री। ये स्टैंडर्ड ट्राइंगल है, आपको मालूम होगा। यस, आप सामने थ्री है, एडजेसेंट फोर है, हाइपोटेनियस फाइव है, तो ये एंगल कितने का आता है? थर्टी सेवन डिग्री का। ओके, सो ये आपका Plane angle है। मतलब जब भी आप किसी एंगल को एक प्लेन में मेजर कर रहे हो, प्लेन का मतलब समझ में आता है एक समतल की यहां पर बात हो रही है, उस समतल के अंदर में कोई तो भी टू डायमेंशनल फिगर है। कैसी फिगर है? टू डायमेंशनल। बात समझ में आ रही है? और थ्री डायमेंशन क्या होता है? जो हम लोग जीते हैं, जो जिंदगी, वो थ्री डायमेंशनल फिगर में ही है। हमारी हमारी खुद की बॉडी थ्री डायमेंशनल है। यस और नो? एक्स वाई और जेड, तो थ्री डायमेंशनल बन जाएगा। क्लियर है? और ऐसे जो फिगर्स हैं जो टू डायमेंशनल है, मतलब आपका ट्राइंगल हो गया, सर्कल हो गया, इनमें जो एंगल बनेगा उसे हम लोग बोलेंगे Plane angle बोलेंगे। ठीक है, अब ये तो मैंने ट्राइंगल का एग्जाम्पल लिया, लेकिन इसके अलावा भी हम लोगों को कुछ चीजों की जरूरत पड़ने वाली है। सो हम लोग अभी बात कर रहे हैं Plane angle पर। तो भैया Plane angle को जरा हम लोग देखते हैं कैसे। मान के चलो यहां पर मैंने एक पॉइंट कंसीडर किया है और ये आपका कोई तो भी एक सर्कल का एक हिस्सा मैंने यहां पर ले लिया है, आर्क जिसे मैं बोल सकता हूं। ठीक है, अब मैंने क्या बोला है, this is your part of a circle, this is your part of a circle, जिसे हम लोग बोलेंगे आर्क लेंथ, जिसे हम लोग बोलेंगे आर्क लेंथ। और ये है आपकी रेडियस, जिसे हम लोग स्मॉल आर बोलेंगे या कैपिटल आर, जो भी आपको अच्छा लगे। और इस समय ये जो सेंटर है, इस पर जो बनने वाला एंगल है वो है आपका Plane angle. इस समय जो सेंटर है सर्कल का, उस पर बनने वाला एंगल जो है वो है Plane angle. सो बेसिकली जो आपका Plane angle है उसे हम लोग किस प्रकार से डिफाइन कर रहे हैं यहां पर, इसकी जरूरत पड़ेगी आगे चल के, आ, वो है ratio of Length of arc, ratio of length of arc upon ratio क्यों लिख रहा हूं मैं, रेशियो तो मेरे को मैंने ऑलरेडी रेशियो में डाल दिया तो मुझे रेशियो लिखने की जरूरत नहीं थी। ओहो, आर, सॉरी क्या बोल रहा हूं, length of arc divided by length of radius, divided by length of radius. अब यदि हम लोग यहां पर ऐसा मान लें कि एक छोटा सा आर्क मैंने कंसीडर किया है, इसकी लेंथ को यदि मैंने डीएस मान लिया और ये रेडियस को आर मान लिया, तो ये जो बनने वाला छोटा सा एंगल है इसे मैं डी थीटा लूंगा और ये जो डी थीटा आएगा that d theta will be equals to D S upon R. इस पर आपको आगे चल के सवाल देखने को मिलेंगे। अभी हम लोग क्या करते हैं मेनली, देखो ये जो एंगल आपका मेजर हो रहा है, ये जो एंगल आपका मेजर हो रहा है वो आपका मेजर हो रहा है radian में, इस बात को ध्यान रखना। ये जो आंसर निकल के आ रहा है आर्क लेंथ अपॉन रेडियस से, वो आंसर किस में आएगा, radian में आएगा, डिग्रीज में नहीं आएगा। डिग्रीज में हम लोग उसे बाद में कन्वर्ट करेंगे अपनी सहूलियत के हिसाब से, अदरवाइज आपका आंसर radian में ही आने वाला है, इस बात को ध्यान रखना है। क्लियर है, श्योर है? चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग इस पर। अब देखो मान के चलो जैसे ये है एक पूरा का पूरा सर्कल है, ठीक है। अब इस पूरे सर्कल ने सेंटर पर, ये मान के चलो सेंटर है, मैंने बोला इसकी रेडियस है कैपिटल आर, तो बताओ इस पूरे सर्कल ने सेंटर पर कितना एंगल बनाया, तो आपने लिखा थीटा बराबर आर्क लेंथ। तो आर्क लेंथ देखो यहां से लेके पूरा यदि आप इसे कंसीडर कर रहे हो तो ये कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी टू पाई आर और अपॉन रेडियस मतलब आर, आर से आर कैंसिल, सो थीटा बराबर आ गया टू पाई radian. कितना आ गया, थीटा बराबर आ गया टू पाई radian. तो एक सर्कल के अंदर बनने वाला पूरा एंगल कितना होता है, टू पाई radian के बराबर होता है। ये बात आप लोगों को पता होना चाहिए। और ऐसे यदि आप घूम के आओगे तो आप जानते हैं कि ये बनने वाला एंगल कितना बनता है, 360 डिग्री बनता है। कितना बनता है, 360 डिग्री। डिग्रीज में 360 और radian के टर्म्स में 2 पाई, radian के टर्म्स में 2 पाई और डिग्रीज के टर्म्स में 360। ओके, इसके बाद में हमारे पास में एक छोटी सी टर्मिनोलॉजी है जिसे बोला जाएगा solid angle. क्या बोलेंगे, solid angle. अब देखो ये solid angle को आप ऐसे समझिए कि मान के चलिए आपने वो सॉफ्टी सुनी है, सॉफ्टी कोन कोन कॉर्नेटो वगैरह आइसक्रीम खाई होगी, यस खाई है कि नहीं खाई है? तो बहुत सारे बोल रहे होंगे यस हमने तो खाई है। तो उस कॉर्नेटो को जरा यहां पर अज्यूम कीजिए, उस कॉर्नेटो में से आइसक्रीम को बाहर निकाल लीजिए और उस कोन को सिर्फ यहां पर सोचिए। सोच पा रहे हैं? तो मैंने बोला यस हम सोच पा रहे हैं। अब यदि सोच पा रहे हैं तो देखो इसकी डिजाइन को जरा मैं कुछ ऐसा बना सकता हूं क्या? आपने बोला यस बना सकते हैं।
ठीक है, कुछ ऐसा ऐसा डिजाइन बन गया। मैंने बोला यस। तो यहां पर मैंने मान के चलो देखो ये है इसका वो सेंट्रल लाइन मैंने कंसीडर कर ली, तो आपने बोला ठीक है। अब यहां पर जो एरिया बन रहा है, यहां पर जो एरिया बन रहा है इसे मैंने ले लिया है सरफेस एरिया। क्या ले लिया है? सरफेस एरिया, और इसे मैंने नाम दे दिया है डी ए। ठीक है, अब यहां पर जो एंगल बनेगा, तो कोन का जो एंगल बनेगा थ्री डिमेंशन के अंदर में, इसे बोला जाएगा solid angle, और इसे मेजर किया जाता है स्टर्डियन के अंदर में। मतलब आप देखिए units and measurement में थोड़ी सी जगह यहां पर काम आएगा solid angle, उसके बाद में सीधा आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में थोड़ा सा काम में आएगा, उससे ज्यादा कुछ भी काम में नहीं आएगा। तो solid angle वाला जो टॉपिक है वो थोड़ा सा डिफिकल्ट आपको लग भी सकता है, ऐसा हो सकता है, लेकिन इतना देखो इस पे क्वेश्चन जो बनेंगे सीधे सीधे स्ट्रेट फॉरवर्ड कुछ क्वेश्चंस बनेंगे जिनको मैं यहां पर आपको सिखाऊंगा। आज के लेक्चर में हम लोग खत्म कर लेंगे इसको, और इसके बाद इसकी कहीं पूरे फिजिक्स में जरूरत पड़ेगी तो वो पड़ेगी सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में जाके थोड़ा सा हिस्सा, कितना, एकदम थोड़ा सा हिस्सा। तो अब यहां पर देखिए ये जो बनने वाला एंगल होता है ये होता है थ्री डी एंगल। ये कैसा होता है? थ्री डी एंगल। पहले आपका प्लेन में एंगल बन रहा था जब Plane angle बात कर रहे थे, ये solid angle बात कर रहे हैं तो ये सॉलिड में बन रहा है, ये आपका बन रहा है थ्री डी। मतलब आप ऐसे मान के चलिए जैसे ये आपका कोन का ऊपर का हिस्सा, इसने इस पर पॉइंट पर जो प्रोजेक्शन डाला तो इसके कारण जो बनने वाला एंगल है वो है आपका solid angle, और इसे हम लोग मेजर करने वाले हैं स्टर्डियन में। और जब इसे लिखेंगे तो इसका सिंबल यूज किया जाएगा D omega. Omega is the symbol to use, uh, for solid angle, और जनरली अपना जो Plane angle है उसके लिए हम लोग थीटा यूज करते हैं। तो मैंने बोला ठीक है, अब ये जो solid angle है ये लिखा जाएगा डी ओमेगा बराबर, आ, सरफेस एरिया, सरफेस एरिया अपॉन, अब देखो यहां पर एक पॉइंट और ध्यान रखना है, वो ये है कि ये जो डिस्टेंस है यदि मैंने इसको आर ले लिया है, क्या ले लिया है आर, तो ये आएगा R square, surface area upon R square. पहले वाले केस में Plane angle में क्या होता था, आर्क लेंथ अपॉन आर होता था, यहां पर एरिया हो गया तो आर स्क्वायर हो गया। ठीक है, हम लोग क्या करते हैं, एक, एक क्वेश्चन करते हैं। मान के चलो आपके पास में कोई तो भी, आ, स्फीयर है। देखो पहले हम लोग सर्कल के लिए कर रहे थे, तो इस बार किसके लिए करेंगे, स्फीयर के लिए करेंगे। तो स्फीयर का भी डायग्राम यदि मैं बनाना चाहूंगा तो वो कुछ ऐसा ही बनेगा। तो भैया इस स्फीयर के लिए सेंटर पर बनने वाला एंगल कितना आएगा, तो आप लिखोगे ओमेगा बराबर सरफेस एरिया। तो स्फीयर का सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, ये होता है फोर पाई आर स्क्वायर, और इस सेंटर से इस सरफेस की दूरी कितनी है, आर है, तो ये लिखा जाएगा आर स्क्वायर। तो ये ओमेगा बराबर आएगा फोर पाई स्टर्डियन, और देखो स्टर्डियन को सिंबॉलिक तौर पर एस आर लिखना है, radian को आर ए डी लिखना है। ठीक है, radian को लिखने के लिए आर ए डी और स्टर्डियन को लिखने के लिए एस आर। क्लियर हो गया यहां तक? यहां तक कि यदि कहानी आप लोगों को क्लियर है तो मैं अब यहां से आगे मूव ऑन कर सकता हूं। अब यहां से आगे जब आप देखोगे तो यहां पर आपके पास में, अ, एक एग्जाम्पल मैं यहां पर आपसे सॉल्व करवाना चाहता हूं, वो है relation between, relation between radians, radian and degrees, ठीक है, relation between radian and degree. तो भैया देखो, अब आप बेसिक बेसिक से फटाफट फटाफट स्टार्ट कर दीजिए। मैं कौन सी चीजें जानता हूं, मैं जानता हूं, अभी थोड़ी देर पहले मैंने सीखा भी था, वो ये है कि 2 पाई radian बराबर होता है 360 degree, मतलब पाई radian बराबर आएगा 360 डिवाइडेड बाई 2, मतलब 180 degree. यदि मैं आपसे पूछता हूं 1 radian बराबर, तो ये आएगा 180 डिवाइडेड बाई पाई, मतलब 180 डिवाइडेड बाई 3.14, और इसका मतलब आएगा लगभग 57.3 degree. अब ये रिजल्ट है, आपको याद होना चाहिए, 1 radian इक्वल्स टू 57.3 degree, रिजल्ट याद होना चाहिए। अब इसका उल्टा रिजल्ट भी हम लोग निकालेंगे। अब देखो ये फास्ट फास्ट करना, ये कैलकुलेशन कोई ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है। आगे बढ़ जाइए, आगे बढ़ेंगे हम लोगों से। तो मैंने बोला अभी मैंने सीखा कि यार 180 degree बराबर आता है पाई radian, तो 1 degree will be equals to pi divided by 180 radian. तो मैं लिखूंगा 1 degree बराबर कितना हो जाएगा, पाई की जगह 3.14 लिखा अपॉन 180 लिखूंगा। इसको सॉल्व करना है मेरे को, और इसको यदि मैं सॉल्व करता हूं तो 1 degree बराबर radian में चाहिए, तो हाँ 1.7 वाला था बराबर, तो 1.745 into ten to the power minus two radian. 1 degree बराबर कितना आएगा, ध्यान से देखते चलिए, 1 degree बराबर 1.745 into ten to the power minus two radian आना चाहिए। क्लियर है? चलो अब आगे और कुछ छोटी छोटी सी बातें हम लोग यहां पर कवर करते हैं। वो ये है कि आपको पता होना चाहिए, देखो 1 degree बराबर होता है 60 मिनट। सिंबॉलिक तौर पर लिखोगे 1 degree बराबर 60 मिनट, ऐसा एक डंडा लगा दिया तो इसका मतलब ये हो जाएगा। क्लियर हुआ? अच्छा आगे बढ़िए, आगे आपके पास में आता है 1 मिनट बराबर 60 सेकेंड, 60 सेकेंड, और इसको सिंबॉलिक तौर पर यदि आपको लिखना है तो लिखेंगे 1 मिनट बराबर 60 और दो डंडे लगा दीजिए, ये आपको सेकंड को रिप्रेजेंट करेगा। क्लियर हो गई बात, यस और नो? तो एक degree में यदि आपको सेकंड निकालने तो कितने आ जाएंगे, 60 इंटू सिक्सटी, छत्तीस सौ सेकंड, तो मतलब 1 degree is equal to 3600 seconds. ये डेटा आपके पास में यहां पर बनता हुआ नजर आएगा। कोई परेशानी हुई? आई, मैंने बोला ठीक है, कोई परेशानी नहीं हुई। अब यहां पर देखिए, आपको मालूम था यार 1 degree बराबर आपके पास में ऑलरेडी रिजल्ट है 1.745 Into ten to the power minus two radian. एक बात और मैं बता दूं, ये आज के लेक्चर में जितना काम आ रहा है बस वही है, उसके बाद में रेयरली बाई चांस कहीं कुछ काम आएगा, लेकिन ये बात जरूर है स्टैंडर्ड रिजल्ट है, आपको याद होने चाहिए, क्योंकि हो सकता है कहीं पर वो डायरेक्टली काम करवा ले। ठीक है, अब आगे आ जाइए। मैं जानता हूं एक degree बराबर है सिक्सटी मिनट, तो एक मिनट बराबर आएगा कितना, इसको उल्टा लिखता हूं तो सिक्सटी मिनट बराबर आएगा वन degree और एक मिनट बराबर आएगा वन बाई सिक्सटी degree. तो अब मुझे बताइए इसको radian में यदि मैं कन्वर्ट करता हूं तो वन radian बराबर क्या आएगा, one by sixty into one degree लिख सकता हूं इसको मैं, one by sixty into one degree, तो वन मिनट बराबर आएगा वन बाई सिक्सटी इंटू, कुछ गड़बड़ी कर दी मैंने, ओके। अब वन degree को सीधा सीधा मैं radian में पुट कर देता हूं तो ये आएगा one point seven four five, one point seven four five into ten to the power minus two radian. Answer फटाफट से बोलिए, कैलकुलेशन आपको करनी है खुद से बैठ के। इसका आंसर निकल के आएगा वन मिनट बराबर, वन मिनट बराबर two point nine into ten to the power minus का फोर radian. ये रिजल्ट है, याद होना चाहिए। वन मिनट बराबर two point nine into ten power minus four radian, result याद होना चाहिए। वन degree बराबर one point seven four five into ten power minus two radian, result याद होना चाहिए। वन radian बराबर fifty seven point three degree, result याद होना चाहिए। कई लोग बोलोगे सर ऐसे रिजल्ट याद रखेंगे तो हो गया कल्याण। बेटा कल्याण नहीं, कल्याणमस्तु। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब मैं जानता हूं एक मिनट बराबर है सिक्सटी सेकेंड, इसका मतलब हो गया सिक्सटी सेकेंड बराबर आ गया वन मिनट। तो यहां से मैंने बोला कि यार one second will be equals to one by sixty minute, जिसे मैं लिख सकता हूं वन सेकेंड बराबर one by sixty into one minute. तो आगे करूंगा मैं इसको सॉल्व, तो मुझे मिलेगा वन सेकेंड बराबर one by sixty into one minute. One minute था आपका two point nine into ten to the power minus का फोर radian. इसे सॉल्व कर लीजिए तो आपको मिलेगा क्या, आपको मिलेगा वन सेकेंड बराबर four point eight into ten to the power minus six radian. Again standard result है, याद होना चाहिए, इसमें मैं कुछ भी नहीं कर सकता। ये सारी डेटा, ये सारा डेटा आपको कहां मिलेगा, कहां मिलेगा आपको ये सारा डेटा? देखो यहां पर नीचे एक पट्टी चल रही है, for daily practice sheets and online questions, go to W W W dot Biomentors dot online. तो आपको जो बुकलेट मिली हुई है उस बुकलेट के अंदर में ये सब कुछ मिलेगा। मेहनत थोड़ी करनी पड़ेगी भैया, बुकलेट को आप लिखिए, प्रिंट आउट लीजिए, जो आपको अच्छा लगे वो सब कीजिए।
बट करना मेहनत आपको ही पड़ेगी। इसके अलावा और कुछ चीजें अभी यहां पर आने वाली हैं, उनको मैं यहां पर समझाऊंगा। अब देखो मैं सिंपल सी बात बता रहा हूं कि मैं यहां पर अभी लेके आ रहा हूं, अ, बुकलेट का एक दो पेजेस जो प्रिंट आउट निकाल के, क्योंकि क्या है ना वो आपको बताने के लिए चाहिए एग्जाम्पल के लिए, ठीक है। तो लेके आता हूं, जस्ट यहीं पे रखा है मेरे पास में, कोई ऐसा नहीं कि कहीं दूर जाना है मेरे को। ये देखो, अब देखो यहां पर है एक एग्जाम्पल है, what is the solid angle subtended by the moon at the point of the earth. Question को सुनिए और समझिए। इस क्वेश्चन में बोला गया है what is the solid angle subtended by the moon at any point of the earth. जैसे ये हमारे पास में अर्थ है और यहां पर कहीं पर मून है, ठीक है। मैंने बोला ठीक है। अब बोला गया है कि ये जो given the diameter of the moon is, moon की डायामीटर आपको यहां पर दी हुई है। मून डायामीटर कितनी दे रखी है, 3474 किलोमीटर, मतलब ये आएगा थ्री फोर, अ, पहले यहां से किलोमीटर से रेडियस में निकालो तो रेडियस कितनी आ जाएगी भैया, ये डायामीटर है तो रेडियस कितनी आएगी, रेडियस आएगी इसकी आधी, 3474 डिवाइडेड बाई 2 किलोमीटर, मतलब दो एकम दो, दो सात चौदह, दो तीन छः और दो सात चौदह, सत्रह सौ सैंतीस किलोमीटर ये है आपकी रेडियस ऑफ मून। ये सवाल में डेटा दिया गया है। और it's distance from the earth, यहां पर आपको दे रखी है distance from earth, distance from earth कितना दे रखा है, 3.84 into ten to the power eight metre. अब देखो यहां पर ध्यान से सुनिए, अब करना क्या है आप लोगों को। सवाल में पूछा है what is the solid angle, तो मैंने अभी solid angle का कॉन्सेप्ट क्या सिखाया था कि भैया देखो, जैसे ये मान के चलो ये अर्थ है, अर्थ का कोई तो भी एक पॉइंट है और यहां पर आपके पास में मून है, तो आपसे पूछा गया है कि मून ने धरती के किसी एक पॉइंट पर, देखो on a at any point of the earth, तो मैंने बोला धरती का ये पॉइंट मैंने कंसीडर कर लिया, तो भैया यहां पर जो एंगल है, तो देखो ये यहां से मैं कुछ ऐसा लूंगा क्या, तो आपने बोला यस सही बात है, बिल्कुल ऐसा ही लिया जाएगा। तो देखो यही solid angle का कॉन्सेप्ट बन रहा है क्या, कोन किधर गया हमारा, किधर गया कोन, हाँ देखो यही बन रहा है क्या। देखो ये यहां पर मान लीजिए पूरी है धरती, यस धरती का वो पॉइंट जहां पर मुझे solid angle चाहिए, ये है आपका पूरा मून। तो आप सोचिए यहां पर मैं सरफेस एरिया की बात यदि कर रहा हूं तो मुझे बताइए फटाफट से यहां पर किधर गया, सवाल गायब हो गया। हाँ तो यहां पर मुझे क्या करना पड़ेगा, मून का क्रॉस सेक्शनल एरिया कंसीडर करना पड़ेगा जो कि एक सर्कल के बराबर होगा। तो बस कहानी खत्म हो गई। आप क्या कीजिए, solid angle का फॉर्मूला लगाइए भैया। क्या होता है solid angle का फॉर्मूला, तो solid angle का फॉर्मूला होता है सरफेस एरिया। तो ऐसा मत कर देना कि आपने मून का ही सरफेस एरिया निकाल दिया फोर पाई आर स्क्वायर, वो गलत, वो गलत हो जाएगा। अपॉन डिस्टेंस का स्क्वायर। ये बात सही है? तो मैंने बोला बिल्कुल सही बात है। तो यदि इस कॉन्सेप्ट को आप यहां पर अप्लाई करते हो तो सरफेस एरिया मतलब ये क्रॉस सेक्शन, क्योंकि देखो यहां पर यदि आप देखोगे तो वो सर, सर्कुलर क्रॉस सेक्शन बनेगा जो प्रोजेक्शन करेगा एक सिंगल पॉइंट पे अर्थ पे आके। तो आपने लिखना है डी ओमेगा बराबर surface area pi into radius of earth कितनी थी, सॉरी अर्थ नहीं सॉरी मून, मून कितना सत्रह सौ सैंतीस किलोमीटर, मतलब आएगा सत्रह one seven three seven into ten to the power three. ये मीटर में कन्वर्ट किया है, किलोमीटर से मीटर में कन्वर्ट करना आपको अभी आता है। इसका किया स्क्वायर अपॉन डिस्टेंस कितनी थी three point eight four into ten to the power eight का स्क्वायर। तो ये आपके पास में इसको सॉल्व करना है। अब देखो मैं यहां पर कैलकुलेशन वाले पार्ट में मैं खुद को नहीं अटका रहा हूं, यदि आप चाहते हैं तो एक काम कर सकते हैं। देखो क्या कर सकते हैं, देखो यहां पर ये है 3.84, तो इसको मैं 1.7 मान लूं, सत्रह दूना चौंतीस लगभग, और यदि मैं इसको 1.8 मान लेता तो अठारह दूना छत्तीस, मतलब लगभग दो बार कैंसिल आउट करके कहानी को खत्म कर सकते हैं क्या, लेकिन उसके लिए आपको पॉइंट एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। तो डी ओमेगा बराबर आएगा pi into one point seven three seven into, अब देखो यहां पर क्या हो जाएगा, 1.7 किया तो 10 की पावर 6 हो जाएगी, और इसका पूरे का square upon 3.84 into ten to the power eight का स्क्वायर। अब कैंसलेशन वगैरह करना है आपको, मैं सीधा आंसर लिख रहा हूं यहां पर। देखो जो आंसर आता है वो आता है स्टर्डियन में, ठीक है। अब देखो नीचे बड़ा ही नंबर है, 8 है, ऊपर 6, 6 का स्क्वायर करोगे तो 12 और 8 का स्क्वायर करोगे 16, तो नीचे देखो नीचे से 4 जीरो ऊपर जाने ही वाली हैं और ऊपर 4 जीरो जाएंगी तो वो पॉइंट में बनाएंगी, और साथ में कुछ यहां पर भी बचेगा। तो आंसर में आपके पास में 6.43 into ten to the power minus का 5 स्टर्डियन कैलकुलेशन करके रखा हुआ है। देखो now I am not wasting my time for calculation only. हाँ यदि आप चाहते हैं तो मैं एक आध सवाल की कर देता हूं, चाहिए तो करूं क्या इसकी? कई लोग बोलेंगे सर कर ही दो ना, कहां हम जैसे गरीबों को सता रहे हो। तो देखो हम लोग कैलकुलेशन करते हैं अभी अंदाजे से, ठीक है। मेरे पास आएगा डी ओमेगा 3.14 इंटू, देखो 3.14 को आप सीधा मानिए 3.1 है, इसको 1.7 मान लीजिए, into 1.7 into ten to the power 12 divided by 3.8 into 3.8 into ten to the power 16, ठीक है। चलो हम लोग कैलकुलेशन की ओर बढ़ रहे हैं। पॉइंट पॉइंट हटाओ, ये पॉइंट पॉइंट खत्म करो, सत्रह दूना चौंतीस, दो पॉइंट चार जीरो, सत्रह दूना चौंतीस, सत्रह दूना चौंतीस, मतलब ये आएगा 2.2, और ये जीरो जीरो कैंसिल करो, ये ऊपर में जाके ten to the power minus four, ये आएगा कितना, देखो पॉइंट हटाओ, ये पॉइंट हटाओ, 31 बच गया ऊपर, नीचे बच गया 22, तो 22 से काटोगे, अच्छा एक काम करो 22 22 कर लो तो कितना आता है, चार सौ चौरासी आता है क्या, 484 आता है, 484, तो नीचे है 4.84 और ऊपर है 31, ठीक है। और यहां पर चल रहा है टेन टू द पावर माइनस का 4। एक पॉइंट की गड़बड़ी करी है मैंने, दिखाओ कैसे, मैंने एक पॉइंट से एक पॉइंट को काट लिया, नहीं तो इसको फिर 3.1 रखना पड़ेगा। क्लियर है। अब मैं क्या करता हूं, यहां पर एक पॉइंट का एडजस्टमेंट करता हूं। देखो twenty two point two into two point two करोगे तो 4.84 जो मैंने यहां पे लिखा है, ये ऊपर है 3.1, तो आप इसको अप्रोक्सीमेटली 5 मान लीजिए, 5 से काटोगे तो लगभग 6 into ten to the power minus का 5। माइनस फाइव कैसे हुआ, पॉइंट को हटाया, इसको 5 कर लिया तो ये 31 हो गया। 4.84 को लगभग लगभग मैंने 5 मान लिया, पांच छह तीस, तो 6 into ten power minus five steradian. अब देखो ये जो आंसर मैंने निकाला है वो अप्रोक्सीमेट आंसर है, इस बात को ध्यान रखना भैया। अप्रोक्सीमेट आंसर बहुत जगह काम आते हैं, क्योंकि आपको एग्जाम में ऐसा नहीं देगा एकदम कट टू कट वैल्यू दे दिया, आप निकाल ही नहीं पाओगे, और इतना समय नहीं, और ऐसे क्वेश्चन यदि आता भी है तो उसमें समय वेस्ट नहीं करना है, क्योंकि वहां पर गलत होने की गुंजाइश और ज्यादा है। क्लियर है। प्लस 4 लेने जाओगे, माइनस वन करके आ जाओगे, 5 मार्क्स का नुकसान हो जाएगा। इससे अच्छा माइनस, उससे अच्छा ना प्लस ना माइनस, उसी में खुश रहना सही बात है। अब देखो अगला सवाल यहां पर देखो, अगला सवाल है यहां पर हमारे पास में, आज काफी अच्छी स्पीड चल रही है मेरी। प्लूटो हैज मीन डायामीटर। हमारे पास में देखो सवालों को कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। पहले क्वेश्चन क्या था, solid angle subtended by the moon at any point of earth था, मतलब अर्थ के ऊपर एक पॉइंट कंसीडर किया था और मून से एंगल लिया जा रहा था। अर्थ के ऊपर एक पॉइंट कंसीडर करके मून से एक एंगल लिया जा रहा था, तो इसके कारण हम लोग बोल रहे थे कि solid angle में एरिया किसका लिया था, मून का लिया था। ये बात क्लियर है। अब नीचे वाले सवाल में देखते हैं हम लोग, सवाल आपको मिल जाएगा। देखो ऐसी बुकलेट आई होगी W W W dot Biomentors classes dot online लिख के, पेज नंबर 5 है ये, ठीक है, वहीं पे हूं मैं। एग्जाम्पल नंबर 3, Pluto has mean diameter. अब देखो मुझे क्वेश्चन याद नहीं हुआ है अभी तक, एक आध साल में याद हो जाएगा करा, कराते कराते। इस बार नए क्वेश्चन एकदम, बुकलेट भी नई नई है, ताजा ताजा बुकलेट में ताजे ताजे क्वेश्चंस हैं। Pluto has mean diameter of 2300 kilometre, ठीक है, तो मैं लिखना चालू करता हूं, एक तो जल्दी याद हो जाए, मैं भी वही कर रहा हूं कोशिश। 2300 kilometre and very eccentric orbit. अब एसेंट्रिक ऑर्बिट का, ऑर्बिट का मतलब है ओवल शेप, ओवल मतलब अंडे जैसा शेप का, ठीक है, कैसे शेप का, अंडे जैसे शेप का है। अब यहां पर बोला गया है around the sun with a perihelion. अब देखो यहां पर एक वर्ड आ रहा है पेरीहेलियन और एपीहेलियन, ये आपको पता होना चाहिए। जैसे मैं आपको बताता हूं, एक थोड़ा सा कॉन्सेप्ट यहां पे समझा देता हूं, ये कॉन्सेप्ट आगे चल के ग्रेविटेशन चैप्टर में आएगा। तो क्या होता है, जैसे ये यहां पर ये ऐसा शेप बनता है, यहां पर आपका सन होता है। सन देखो सेंटर में नहीं होता, इस बात को ध्यान रखेंगे आप लोग, ठीक है। और इस सन के चारों तरफ ये जो घूम रहे हैं, तो ये अर्थ घूम रही है, मान के चलो यहां पर है अभी अर्थ, ठीक है। ये कौन है? अर्थ। तो अर्थ यहां पर भी आएगी, यहां पर भी आएगी, यहां पर भी आएगी, यहां पर भी आएगी। यस और नो? मैंने बोला यस। तो इस आ, क्या बोलते हैं इसको, इलिप्स, इसे बोला जाता है इलिप्स या दीर्घवृत्त, जिसे यहां पर बोला गया है वेरी एसेंट्रिक ऑर्बिट या ओवल शेप, अंडा जैसा शेप है। यदि मेरा सन इस जगह पर है, यदि मेरा सन इस जगह पर है यहां पर, तो यहां से ये वाली जो डिस्टेंस है वो है क्लोजेस्ट डिस्टेंस, पास वाली डिस्टेंस। पास, पास का मतलब है पेरीहेलियन। और यहां से देखिए ये है, यहां पर दूर है, ये, ये क्या है, दूर है। तो पास के लिए पेरीहेलियन हो गया, तो अपने आप ही दूर के लिए एपीहेलियन हो जाएगा। अब कई लोग सोच रहे होंगे सर ये ऊपर में तो ज्यादा पास दिखाई दे रहा है, देखो यहां से सर, सर जी किधर, एक सेकंड ना, पेन चेंज करने दो। यहां से सर जी देखो ये तो बहुत ज्यादा पास है, ये वाला ज्यादा पास है, तो आप इसको नहीं ले रहे, ये नहीं लिया जाता है, इन्हीं हॉरिजॉन्टल पर ही कंसीडर किया जाता है। वास्तविकता में थ्री डी में जाके देखो तो काय का हॉरिजॉन्टल है वो, लेकिन यहां पर डायग्राम में आपको यही वाला डिस्टेंस कवर कंसीडर करना है, क्योंकि वो आगे चल के आप सीखोगे क्या होता है। मेजर एक्सिस माइनस एक्सिस करके ऐसी टर्मिनोलॉजी आएंगी ग्रेविटेशन चैप्टर में। अभी के लिए तो आप ये समझिए पेरीहेलियन मतलब पास वाला पॉइंट और एपीहेलियन मतलब दूर वाला पॉइंट, ठीक है। लिख के भी दिया है इसमें, around the sun with a perihelion nearest distance of 4.4 into ten power nine, nine kilometre and an aphelion मतलब farthest distance of 7.3 into ten power nine kilometre. ध्यान से देखिए क्या हो रहा है, यहां पर सन के साथ में मैं अर्थ की चर्चा कर रहा हूं, यहां पर इन्होंने सन के साथ में किसकी चर्चा करी है, प्लूटो की, ठीक है। मैं बोला चलो कोई बात नहीं। What are the respective solid angle subtended by, photo नहीं है भैया ये प्लूटो है। फ्रॉम अर्थ पर्सपेक्टिव, अर्थ के पर्सपेक्टिव में इस बात को यहां पर कंसीडर करते हुए चलना है, जैसे हम लोग अर्थ के लिए करते थे बिल्कुल वैसा ही यहां पर भी आपको करना है। Assume the earth distance from the sun can be neglected, earth की सन से डिस्टेंस को नेग्लेक्ट किया जा सकता है। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन में आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन जैसा लगा होगा कि अरे ये अचानक से क्या हो गया, तो भैया देखो कुछ नहीं है, आपके पास में सबसे पहले सवाल के अंदर में देख क्या रखा है उसको देखो, आपको दे रखी है डायामीटर, किसकी डायामीटर है, ऑफ प्लूटो, कितनी दे रखी है, 2300 किलोमीटर। मैंने बोला ठीक है, लेकिन आपको तो रेडियस ऑफ प्लूटो चाहिए, तो रेडियस ऑफ प्लूटो आएगी कितनी, तेईस सौ बटे दो, डिवाइड बाय टू करो, एक एक पांच जीरो, one one five zero kilometre मैंने बोला, ठीक है। अब देखो आपको यहां पर दो दो solid angle निकालने हैं, तो वही solid angle कैसे निकालोगे, तो pi r square divided by r square, ठीक है। अब यहां पर ध्यान रखना, capital R is for radius, मतलब यहां पर आपको रेडियस पुट करनी है, और स्मॉल आर का मतलब है यहां पर डिस्टेंस पुट करनी है। क्या आप इन दोनों सवालों को कर सकते हैं? बोलो, कर सकते ही नहीं कर सकते? बस मैं यहां पर लिख देता हूं, पेरीहेलियन की जो डिस्टेंस है वो है आपकी 4.4 into ten to the power 9 kilometre, और रेडियस ऑफ एपीहेलियन मतलब distance of aphelion is 7.3 into ten to power 9 kilometre. तो बस कहानी आपकी खत्म हो गई। यहां पर आप लोग निकालते हैं, चलो एंगल निकालते हैं, solid angle at according to perihelion. तो आपने लिखा पाई इंटू रेडियस है 1150 किलोमीटर है, तो कोई दिक्कत नहीं है, इसका स्क्वायर करोगे और नीचे आएगा 4.4 point four into ten to the power nine का स्क्वायर। किलोमीटर में होने के कारण मुझे टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, सीधा इसको सॉल्व कर लीजिए, आपको एंगल मिल जाएगा। ऐसे ही आपको एपीहेलियन के लिए भी निकालना है। क्लियर हुआ ये वाली बात? Are you sure enough? सही है, समझ में आ रहा है? ऐसा तो नहीं है मैं अकेले अकेले लगे जा रहा हूं, सीखे जा रहा हूं, सीखे जा रहा हूं। अब इसके आगे देखो, इसके आगे जो है यहाँ पे हमारे पास में बुकलेट के अंदर में डेफिनेशन ऑफ फंडामेंटल units दिया हुआ है। अब मैं आपको बता दूं, ये जो पेज है that is just for information, इससे ज्यादा इसका कोई इस्तेमाल नहीं है। इस पर क्वेश्चन पूछने की उम्मीद रेयर है, बिल्कुल ना के बराबर। बट ये इंफॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए कि भैया वन मीटर की डेफिनेशन क्या है। तो वन मीटर की डेफिनेशन है the distance travelled by light in vacuum in one by two nine nine seven nine two four five eight second, उतनी डिस्टेंस आपको कहते हैं वन मीटर। अब ये बस आपको पता होना चाहिए। किलोग्राम क्या है, तो एक मास ऑफ सिलेंडर है जिसकी हाइट और डायमीटर 39 सेंटीमीटर है, और ये प्लेटिनम इरिडियम एलॉय का बना हुआ है जिसको हम लोगों ने पेरिस में रखा हुआ है। अब इस पे कोई क्वेश्चन नहीं बनने वाले, बट हाँ इसको आप लोग एक बार गो थ्रू कर लेना, आपकी नॉलेज में थोड़ा सा इजाफा हो जाएगा। और इसके बाद में आप देखोगे तो आपको प्रीफिक्स कन्वर्जन की टेबल मिलेगी। देखो इस तरह से मैं यहां पर आपको करके दिखा रहा हूं, सामने देखो कैमरा की तरफ, यहां पे नीचे प्रीफिक्स कन्वर्जन की टेबल है, ये किधर चला गया, हाँ ठीक है। तो बस ये ऑलरेडी आप लोगों का सीखा हुआ है। इसके बाद में हमारे पास में आगे चलते हैं हम लोग, एक दो एग्जाम्पल दिए हुए हैं, convert five milli volt into volt, convert two metre into centimetre. मैंने आपको कम से कम दस बारह एग्जाम्पल करवा दिए होंगे, ठीक है, तो उसकी जरूरत नहीं है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं। आगे है हमारे पास में parallax, ओके, तो ये है टॉपिक, यहां से हम लोगों को आगे पढ़ना है। चलो भैया parallax क्या है, parallax पे हम लोग बात करते हैं। अच्छा पॉइंट है ये।
Parallax. Okay, parallax को जो हम लोग डिफाइन करते हैं तो वो parallax का मतलब यह है कि apparent change in the position of object due to change in position of the observer. ध्यान से सुनो मैंने क्या बोला। Parallax is defined as the change in position of the object. अब ये चेंज इन नहीं बोलना चाहिए, apparent change in position of the object due to change in position of the observer. एक सिंपल सी बात बताऊं, आप क्या कीजिए, पहले ऐसे सीधे खड़े हो जाइए। हो गए खड़े, मैंने बोला ठीक है। अब अपनी आंख, दोनों आंखों को बंद कर लीजिए, कर लिया। फिर क्या करेंगे, आंखों खोल लीजिए, खोल लिया। अब एक पेन लीजिए, ले लिया। अब इस पेन को ऐसे बराबर बीचों बीच रख दीजिए, रख दिया, रख दिया। दोनों आंखों से इस पेन को देखिए, देख लिया। अब क्या कीजिए, आप अपनी किसी एक आंख को बंद कीजिए, कर लिया। आपको पेन कहीं ना कहीं सरकता हुआ दिखाई दिया, चलो मान लो नहीं सरका, कोई बात नहीं। अब इस आंख से आपने पेन को देख लिया कि नहीं देख लिया, आपने बोला यस। अब मैं क्या करता हूं, इस आंख को खोल लेता हूं और इस बार मैं क्या करता हूं, दूसरी आंख से देखता हूं। अब देखो, जब मैं बाईं आंख से देख रहा हूं तो मुझे पेन है ना थोड़ा सा राइट में सरका हुआ नजर आ रहा है। यदि मैं लेफ्ट से देख रहा हूं तो पेन थोड़ा, मैंने उल्टा बोल दिया शायद, है ना। मैंने देखो बाईं आंख से देखा तो मुझे पेन राइट में सरका हुआ नजर आ रहा है, और यदि मैंने लेफ्ट, अ, राइट आई से देखा तो मुझे पेन थोड़ा लेफ्ट में सरका हुआ नजर आ रहा है। तो यहां पर क्या हुआ, देखो पहले पेन मुझे ऐसा लग रहा था यहां पर है, कब, जब मैं इस वाली आंख से देख रहा था, जो खुली हुई आंख है मेरी दाईं आंख है, जब मैं इससे देख रहा था तो मुझे पेन यहां पर नजर आ रहा था। जब मैं इसको बंद किया तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये थोड़ा सा इधर में सरक गया है। अब देखो ये विजुअलाइजेशन में थोड़ा सा फर्क पड़ेगा, इसलिए जो मैं बोल रहा हूं वो आप करके देखिए, आपको डेफिनेटली ये सारी की सारी चीजें नजर आएंगी। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? श्योर है? सो ये जो पॉइंट है इसे बोला जाता है parallax. इसे क्या बोला जाता है? Parallax. तो parallax को किस तरह से डिफाइन किया गया है? Parallax is defined as, parallax is defined as apparent change. अब देखो ये अपरेंट चेंज मतलब आभासी परिवर्तन है, वास्तविकता में ऑब्जेक्ट की पोजीशन में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। इट इज लाइक, हम लोग क्या बोलते हैं उसको, इल्यूजन, इल्यूजन जैसा होता है ना, वैसा कुछ हम लोगों को फील हो रहा है। वास्तविकता में क्या ऑब्जेक्ट की पोजीशन को बदला गया था? नहीं। बट क्या हमें ऑब्जेक्ट की पोजीशन में बदलाव नजर आया? Yes. So parallax is defined as the apparent change in position of object Due to change in position of observer. अब देखो यहाँ पर कई बंदों के मन में सवाल आया होगा, क्या आया होगा, सर आप तो अपनी जगह से हिले भी नहीं थे ना, आपने हमें हिलने को बोला था, आपने सिर्फ और सिर्फ क्या किया था, आँखों को बंद करके आँखों का धोखा। मैंने बोला यस, लेकिन वास्तविकता में देखो हो क्या रहा है कि हमें, हम कौन, अब इस पेंसिल को या इस पेन को कौन देख रहा है, तो इस पेंसिल को मैं नहीं देख रहा हूँ, मेरी ये वाली आँख देख रही है, मेरी ये वाली आँख इसको देख रही है। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? मैंने बोला यस, तो मैंने बोला यस, मेरी ये आँख देख रही है, लेकिन जब मैंने इसको देखा तो अब मेरी ये वाली आँख देख रही है। तो देखो पहले पोजीशन यहाँ से आ रही थी, बाद में पोजीशन यहाँ से आ रही है, तो क्या ये चेंज हुआ, हुआ या नहीं हुआ? तो ऑब्जर्वर की पोजीशन चेंज हुई कि नहीं हुई? ऑब्जर्वर अभी मेरी आँख है, अभी मेरी क्या है, आँख है। आप आगे चल के पढ़ोगे कि भैया ऑब्जर्वर मतलब यहाँ पर क्या होता है, वो सिर्फ पॉइंट ही कंसीडर किया जाता है। क्या कंसीडर किया जाता है? पॉइंट कंसीडर किया जाता है। सो, अब इसको हम लोगों को यूज करना होता है आगे चल के एक parallax angle करके एक पॉइंट आएगा। क्या आएगा? Parallax angle, ठीक है। अब parallax angle हम लोग कहाँ पर बात करते हैं, तो जैसे हम लोगों को जब कभी स्टार वगैरह की डिस्टेंस वगैरह मेजर करनी होती है तो हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। इसको एक सिंपल से ट्राइंगल से समझिए, इसको हम लोग क्या करते हैं, सिंपल से ट्राइंगल से समझते हैं। मान के चलो ये धरती है, ये क्या है, धरती है। धरती पर दो ऑब्जर्वेटरीज हैं, दो ऑब्जर्वेटरीज मतलब जहाँ से ऑब्जर्व करना है। तो मैंने माना ये एक पॉइंट है, ये एक पॉइंट है, यहाँ पर कहीं आपका है आ, स्टार है कोई, तो भी क्या है, स्टार है, तारा है, सितारा है, ओके। अब ये जो दो पॉइंट है वो है ऑब्जर्वेटरीज वाले पॉइंट। मैंने बोला ठीक है। अब मैंने माना देखो इन, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस तो मैं कैलकुलेट कर सकता हूँ यार, धरती पे धरती पे चलना है। मैंने बोला यस। अब मैंने बोला यहाँ से और यहाँ से ये जो बना एंगल है ये है थीटा। यदि मैंने पॉइंट ए से स्टार की डिस्टेंस को मान लिया कैपिटल डी, पॉइंट बी से भी स्टार की डिस्टेंस है कैपिटल डी, तो ये एक ऐसा शेप बन के आता है। यहाँ पर ये जो बनने वाला एंगल है थीटा, ये है आपका parallax angle, या इसे हम लोग बोलेंगे पैरालैक्टिक angle. ए बी क्या है यहाँ पर, A B is the distance between two points of observation, मतलब दो अलग अलग पॉइंट, जैसे मेरी आँखों के बीच की ये जो दूरी आ रही थी, यस। और यहाँ से कैपिटल डी क्या है, यहाँ से मैं देख रहा हूँ तो कितनी दूर है, यहाँ से देख रहा हूँ तो कितनी दूर है, हालाँकि ये दोनों क्या आएँगे, सेम ही होंगे। सो, यहाँ पर हम लोगों को ये करना है, क्या बोलते हैं, कॉन्सेप्ट अभी अप्लाई करना है। मैं क्या मान सकता हूं कि this A B can be a section of a arc, मतलब यदि मैंने आर्क ऐसा बनाया होता, यस और नो, तो आप बोले यस, तो इसको यदि थोड़ा सा मैं देख, अरे मिट गया यार ये तो, तो देखो ना ये कितना फर्क पड़ेगा इसमें, मतलब इस वाली डिस्टेंस में, इस वाली डिस्टेंस में और इस वाली डिस्टेंस में कोई ज्यादा फर्क पड़ेगा क्या? कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। मैंने इस लाइन को थोड़ा सा लंबा कर दिया है, मुझे यहीं तक लेनी चाहिए। मुझे बताओ इस लाइन में, इस लाइन को और इस लाइन को मैं अप्रोक्सीमेटली सेम मान सकता हूं, क्योंकि जब आप स्टार्स वगैरह के लिए कंपैरिजन कर रहे हो तो एक दो मीटर कम ज्यादा हो भी गया तो उससे ज्यादा कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एक दो मीटर छोड़ो, एक दो चार पांच दस किलोमीटर का भी फर्क पड़ गया तो भी ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। तो अब यहां पर आपका कॉन्सेप्ट अप्लाई करना है आप लोगों को। कॉन्सेप्ट कहता है भैया ये पूरी डिस्टेंस बी है, ये कैपिटल डी है, ये एंगल थीटा है, तो आपने लिखना है थीटा बराबर क्या आएगा, आर्क लेंथ अपॉन रेडियस। तो थीटा बराबर आएगा बी बाई डी, थीटा बराबर आएगा आपके पास में बी बाई डी आएगा। सो ये है आपका कॉन्सेप्ट यहां पर parallax angle का। ये क्या है कॉन्सेप्ट, पैरेलल, parallax angle का। अब मैं देखो आपको एक एग्जांपल करवाता हूं, आपके उसमें भी दिया हुआ होगा कि वहां पर एक क्वेश्चन होगा। क्या होगा question? There are two stars, there are two stars, मुझे लगा नहीं था मैं यहां तक पहुंच जाऊंगा। There are two stars, star A is farther than star B, ऐसा एक क्वेश्चन होगा। स्टार ए जो है वो स्टार बी से क्या है, दूरी पर है, तो आपको बताना है किसका parallax angle बड़ा होगा, किसका parallax angle बड़ा होगा। Whose parallax angle will be greater, parallax angle will be more, ये सवाल है। दो स्टार हैं, दोनों स्टार को हम लोग देख रहे हैं, एक स्टार का नाम दे दिया ए, एक का नाम दे दिया बी। ए वाला जो है वो दूर है, बी वाला पास में है, तो आपको बताना है किसका parallax angle बड़ा होगा। तो हम लोगों ने क्या किया, देखो एक सिंपल सी बात है, धरती पर तो वही दो पॉइंट है आपके पास में, ए और बी। मैंने माना यहां पर है, अच्छा इसको ए और बी मत लीजिए, इसको माना पॉइंट पी, इसको माना पॉइंट क्यू, तो मैंने बोला यहां से आपके पास में ये आ रहा है, ये है स्टार ए, और दूसरा मेरे पास में स्टार बी जो है वो तो पास में है, तो मैंने इसको लिख दिया ऐसे, ठीक है। अब मैं यहां पर बात करता हूं वो ये है कि भैया ये है एंगल थीटा वन मान लीजिए, और ये वाला एंगल थीटा टू मान लीजिए। वैसे तो डायग्राम देख के आपको समझ में आ गया होगा theta two is greater than theta one.
आ, लेकिन फिर भी हम लोगों को करना है। या थीटा टू की जगह थीटा बी ले लीजिए, इसको थीटा ए ले लीजिए। तो मैं जानता हूं, देखो क्या जानता हूं कि थीटा बराबर जो आया था वो क्या आया था, इस डिस्टेंस को बी माना गया था, इस डिस्टेंस को कैपिटल डी ए मान लूं और इसको डी बी मान लूं, तो आपने बोला यस। तो थीटा बराबर बी अपॉन कैपिटल डी के बेसिस पर आप लिखोगे थीटा ऑफ ए बराबर बी डिवाइडेड बाई डी ए और theta of B will be equals to B divided by D B. तो यहां पर देखिए डी बी जो है वो डी ए से छोटा है, क्या होगा, डी बी जो है वो डी ए से क्या है, छोटा है, ये डिस्टेंस छोटी है। तो यहां पर मैं कंपैरिजन के लिए फिर से लिख लेता हूं, थीटा ए बराबर बी बाई डी ए और थीटा बी बराबर आएगा बी बाई डी बी। अब सिंस यहां पर जैसे मान के चलो बी को वन मान लो, तो आपने बोला ठीक है बी को सर जी हमने वन मान लिया, बी बराबर वन ले लिया, और मैंने क्या बोला कि डी ए को ले लो आप दो और डी बी को ले लो आप चार। तो फटाफट देखो थीटा ए कितना आया, तो थीटा ए आएगा वन बाई टू और थीटा बी को देखिए कितना आएगा, ये आएगा two by sorry two by four क्यों, वन बाई फोर। तो यहां पर आप देखिए क्या हो जाएगा, मैंने उल्टा ले लिया शायद से ना, एक ही डिस्टेंस ज्यादा थी, गलत, सॉरी बेटा, पेज चेंज होने के कारण मैं उल्टा कर पाया। तो इसको फोर करो और इसको टू करो, ऐसा करोगे तो क्या हो जाएगा, ये आएगा फोर और ये आएगा टू। तो यहां पर देखिए थीटा बी आ रहा है जीरो पॉइंट फाइव और थीटा ए आ रहा है जीरो पॉइंट टू फाइव। तो फटाफट देख के बताओ कौन बड़ा आया, तो आपने बोला थीटा बी बड़ा है, थीटा ए छोटा है। तो जिसका डी बी छोटा है उसका एंगल बड़ा है, जिसके डिस्टेंस छोटी है उसका एंगल बड़ा है। तो ये बात आपको क्लियर होनी चाहिए, इस पर भी सवाल बन सकता है, parallax angle किसका बड़ा होगा, जिसकी डिस्टेंस छोटी होगी। क्लियर है, यस और नो। तो इसके लिए हम लोग करते क्या हैं, बिल्कुल सिमिलर, इसके लिए हम लोगों को करना यह होता है कि जब हम लोगों को parallax angle मेजर करना होता है तो ये हमारी अर्थ होती है, ये हमारी क्या है, ये हमारी है अर्थ, ठीक है, ओके। अब इस अर्थ के ऊपर हम लोग क्या करते हैं, ऑब्जर्वेटरीज पर दो ऐसे पॉइंट बना लेते हैं, ठीक है, ओके। यहां पर अब लोग क्या करते हैं भैया, अर्थ का ये पॉइंट ए, ये पॉइंट बी, यहां से हम लोग उसे देखने की कोशिश करते हैं, फिर यहां से देखने की कोशिश करते हैं, और जो चेंज निकल के आता है वो यहां से हमारे पास में एंगल होता है। मतलब एंगल आपको पता होता है, ये वाली जो डिस्टेंस है बी, ये आपको पता होती है, ये अर्थ के ऊपर दो ऑब्जर्वेटरीज हैं, तो यहां से आपको कैपिटल डी मिलता है। और ये कैसे मिलता है, तो भैया थीटा बराबर होता है बी अपॉन कैपिटल डी, तो कैपिटल डी बराबर आपको मिल जाता है B divided by theta. Capital D क्या मिल जाता है? बी डिवाइडेड बाई थीटा। बस यहाँ पर ध्यान ये रखना है कि ये है आपका डिस्टेंस किसके अंदर में है, ये डिस्टेंस है, सॉरी ये जो एंगल है यहाँ पर वो एंगल है radian में है, इसको इसमें कंसीडर मत कर लेना, क्या बोलते हैं, डिग्रीज में कंसीडर मत कर लेना, ये है आपका radian के अंदर में। क्लियर है? इसके अलावा कुछ छोटा मोटा पॉइंट मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा, क्योंकि समय सीमा तो अपनी ऑलरेडी समाप्त हो चुकी है। वो ये है कि आपको आगे चल के आ, आ, क्या बोलते हैं, कुछ टर्मिनोलॉजीज आएँगी, वो आपको पता होना चाहिए। देखो अब ये थोड़ा सा रटने वाला टाइप का डेटा, आज के लेक्चर में काफी कुछ चीजें ऐसी थी जो आपको याद रखनी थी, जैसे डिग्री को radian में कन्वर्ट किया, radian को डिग्री में कन्वर्ट किया, मिनट से radian में, सेकंड से radian में, वन मिनट में कितने radian, वन सेकंड में कितने radian, वन डिग्री में कितने radian, वन radian में कितने डिग्री, ये सारा याद होना चाहिए। इसके अलावा आपको कुछ दो तीन छोटे छोटे पॉइंट्स मैं यहां पर बता रहा हूं, वो है one astronomical unit, one A U, इसका मतलब होता है एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट इसका मतलब होता है one point four nine six into ten to the power eleven metre, ये आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा आपको एक और डेटा पता होना चाहिए, वो होता है वन radian बराबर होता है two point zero six into ten to the power five arc sec. ये काम आएगा। देखो ये सारा डेटा आपको काम आएगा, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि आप आगे चल के वहां पर जाके कहीं अटक जाएं। और एक और डेटा है वन लाइट ईयर, ठीक है, one light year, <coughs> light year का मतलब होता है it is the distance covered by the light in a year, और ये आती है nine point four six into ten to the power fifteen metre. ये डेटा मैं बोल रहा हूं आपको याद होना चाहिए, क्योंकि इससे रिलेटेड आगे के आपको एग्जाम्पल दिखेंगे इसमें, जो parallax से आगे आपको देखेंगे वहां पर सॉल्व करेंगे तो वहां पर कुछ आपको एग्जाम्पल मिलेंगे। अब सारे एग्जाम्पल सॉल्व करवाना मेरे लिए पॉसिबल नहीं है, बट ये डेटा मैं यहां पर आपको दे रहा हूं। क्लियर है क्या? श्योर है? अब इसमें एक पॉइंट और आ जाता है, वो ये आ जाता है कि कई बार हम लोग सन से अर्थ की डिस्टेंस को मेजर करने के लिए हम लोग किस प्रकार से कंसीडर करते हैं, तो वहां पर आपको एक डायग्राम मिलेगा। वो डायग्राम कुछ इस प्रकार से होगा कि भैया ये है आपका स्टार, यहां पर आप मानोगे अर्थ को। सुन लीजिए कॉन्सेप्ट क्या है। कॉन्सेप्ट ये है कि ये है आपकी नीचे कौन है, ये है आपकी अर्थ और ये है आपका स्टार। अब देखो यहां से धरती से बैठ के आप जब स्टार को देख रहे हो तो स्टार क्या दिखेगा आपको, एक पॉइंट के बराबर दिखाई देगा। अब यहां पर हम लोग क्या करते हैं, दो ऑब्जर्वेटरीज कंसीडर करते हैं, जो ये एक पॉइंट हो गया ए और ये पॉइंट हो गया बी, ठीक है। यहां से ये आ गया सेंटर और यहां से अब आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा ये डायग्राम। यहां पर मैं आपको बता दूं ये जो डिस्टेंस होती है जो हम लोग बी ले रहे थे, बेसिकली ये आधी वाली डिस्टेंस वन ए यू होगी, ये आधी वाली डिस्टेंस वन ए यू होगी, मतलब वन ए यू और वन ए यू टू ए यू मतलब धरती पर जो ऑब्जर्वेटरीज हम लोग कंसीडर कर रहे हैं उनको टू ए यू की दूरी पर ले रहे हैं। कितनी दूरी पर? दो एस्ट्रोनॉमिकल units की डिस्टेंस पर ले रहे हैं, ऐसा हम लोग कंसीडर कर सकते हैं अराउंड द सन। देखो अब ये यहाँ पर है ना ऑर्बिट वॉर्बिट का बहुत ही बहुत ही तगड़ा वाला खेल है। आप लोग एक काम करता हूँ, मैं एक एग्जांपल लेके आ जाता हूँ जो लास्ट वाला था, क्योंकि एक पेज तो है मेरे पास में, इसमें एग्जाम्पल जरूर रहा होगा। हाँ हाँ है, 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 काफी, अ, अच्छा वाला एग्जाम्पल है यहाँ पर। देखो हम्म एग्जाम्पल नंबर सेवन की मैं बात कर रहा हूं। A star is 55 light year away from the earth, how much parallax is in arcsec, in arcsec will it subtend when viewed from two opposite points along the orbit of the earth. ये सवाल है यहां पर। अब देखो ये जो ऑर्बिट अराउंड द सन बोला है, वही यहां पर मैं बोल रहा हूं कि ये जो है वो वन ए यू और वन ए यू वाला। तो ये अर्थ ऐसा मत समझ लेना कि भैया कैसे कि आप लोग ऐसा कंसीडर करने लग जाओ कि अर्थ की रेडियस, अर्थ की रेडियस पता है कितनी है? अर्थ की रेडियस है six four double zero kilometre. Six four यहां पे नहीं लिखता हूं, रेडियस ऑफ अर्थ होती है सिक्स फोर डबल जीरो किलोमीटर, मतलब आप लिखोगे सिक्स फोर जीरो जीरो इंटू एक दो तीन जीरो मीटर। बात समझ में आ गई है? तो यहां से यदि आप डायामीटर लिखोगे, डायामीटर ऑफ अर्थ आएगी कितनी, दो का मल्टीप्लाई करो, छह दूना बारह, तो एक दो आठ, एक दो एक दो तीन जीरो और मीटर। तो इसको यदि मैं इस सिस्टम में लिखता हूं तो वन पॉइंट टू एट इंटू तीन और दो पांच छह सात, ten to power seven metre आ रहा है। आ रहा है क्या? तो ये आ रही है डायमीटर ऑफ द अर्थ कितनी, one point two eight into ten to power seven metre. जबकि आप यहां पर देखिए वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट मतलब ये काफी बड़ा नंबर है, तो ये तो अर्थ के बाहर ही निकल गए। यस, अर्थ के बाहर निकल चुके हैं। क्लियर है? वहीं से मेजर हो रही हैं। क्लियर है? श्योर है? इस बात को ध्यान रखना भैया, नहीं तो पता लगा कई लोग बोलेंगे ये अर्थ है मतलब ये अर्थ का ये हो गया हमारे पास में। It is the orbit of the earth around the sun. मतलब ये है कि जब सन के चारों तरफ धरती चक्कर लगा रही है तो भैया एक बार हमने यहां से देख लिया, एक बार हमने यहां से देख लिया, ये वाली सिचुएशन है। क्योंकि इसमें कंफ्यूजन जरूर हुआ होगा जब मैंने बोला होगा वो छोटा सा डायग्राम बना के। तो ये अर्थ है जो घूम रही है, ये बीच में कौन है? सन है, सूर्य है, और इसमें धरती ऐसे चक्कर लगा रही है। तो, तो एक बार इस पोजीशन से देख लिया, एक बार इस पोजीशन से देख लिया, ठीक है। तो ये इस तरह से होता है। कहानी में कोई प्रॉब्लम श्योर है? तो अब जरूरी नहीं कि इन्हीं दो पॉइंट पर देखेंगे, वो टू ए यू की डिस्टेंस के बराबर होता है, वहां पर इन्हें देखा जाता है। क्लियर है? क्योंकि नहीं तो कई लोग अर्थ की रेडियस से ही कंफ्यूज हो जाएँगे भैया। चलो मैं अपने सवाल पे आ जाता हूं। अब देखो मैंने पूरा डेटा आपको यहां पर लिखवा दिया। सन देखो डिस्टेंस क्या दे रखी है, अब यहां पर डायग्राम बना लेते हैं, छोटा सा डायग्राम मेरे पास में जो ये है, यहां पर है आपके पास में स्टार, ये बोला गया है ये है 55 light years away from the earth, और यहां पर बोला गया है how much parallax, यहां पर कितना एंगल बनेगा parallax में, uh, will it subtend when viewed from two opposite point along the orbit of the earth। तो भैया ये दो पॉइंट, अब ये दो पॉइंट आपको डिस्टेंस तो नहीं दी है, लेकिन आपको डायरेक्टली पता होना चाहिए कितना होगा, टू ए यू, इसीलिए मैंने यहां पर डायरेक्टली आपको करवाया है। थोड़ा सा डिफिकल्ट लग रहा है क्या? आप सॉल्यूशन को एक बार दो बार और फिर से देखिए, जिससे आपको पता लग जाएगा भैया हम लोगों ने क्या बोला कि ये जो अपोजिट पॉइंट होते हैं along the, uh, orbit of the earth, ये कितनी दूरी पर होते हैं, टू ए यू। इन दो पॉइंट के बीच की दूरी है टू ए यू। बात समझ में आ रही है? और ये आपको डिस्टेंस दे रखी है, तो आपको करना क्या है, सिर्फ और सिर्फ थीटा ही तो निकालना है। तो बताइए निकालो थीटा, तो थीटा बराबर आएगा कितना, B upon capital D, B मतलब है टू ए यू और डिस्टेंस है आपके पास में फाइव लाइट ईयर थी ना, कितनी, 55 लाइट ईयर है। यहां पर थोड़ा सा, हाँ 55 लाइट ईयर है, सही है। Who, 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 who. 55 नहीं, आ, इसको करेक्शन कर लेना भैया, ये 5.5 है, कितनी है 5.5 लाइट ईयर, क्योंकि सॉल्यूशन में भी देखो दो बार 5.5 लिखा हुआ है, क्योंकि नहीं तो कंफ्यूजन में क्रिए-, कंफ्यूजन हो जाएगा। अब करना क्या है देखो, अब ये तो इतना तो आप कर लोगे ना, अब इसके आगे बचा क्या है यार, एयू की वैल्यू रखनी है और लाइट ईयर की वैल्यू रखनी है। फटाफट लिखो भैया, टू इंटू ए यू कितना होता है, ए यू मैंने आपको बताया था one point four nine six into ten to the power eleven, और लाइट ईयर आपको कितना बताया गया था nine point four six into ten to the power fifteen. ये जो आंसर आएगा, ये आंसर आएगा radian में, किसमें आएगा, radian में। अब radian को कन्वर्ट करना है आर्कसेक में, तो आर्कसेक में कन्वर्ट करने के लिए मैंने बताया कि one radian is equals to two point zero six into ten power five arcsec. ध्यान दीजिए, one radian is equals to two point zero six into ten to power five arcsec. तो बस ये कन्वर्जन और लगाना एक बार आपको, और आपका आंसर आ जाएगा। बेसिक बेसिक कन्वर्जन है, कोई ज्यादा डिफिकल्ट टास्क नहीं है, डरना नहीं है बस। यदि आप डरोगे तो परेशानी होगी भैया। देखो ये तो आप आराम से कर सकते थे ना, प्रॉब्लम कहां थी, ये एयू नहीं मालूम था और लाइट ईयर नहीं मालूम था, ये मैंने डेटा आपको लिखवा दिया। यस और नो, किधर गया, ये लिखवा दिया। अब इस डेटा को सॉल्व करके मैंने बताया था आपको आंसर जो आएगा वो आएगा radian में। सवाल में पूछा है आर्कसेक में, तो वन radian का मतलब इतने आर्कसेक हैं, तो वहां पर जो भी radian में आए होंगे उसको आर्कसेक से मल्टीप्लाई कर दीजिए, इस नंबर से मल्टीप्लाई कर दीजिए, will get your answer in arcsec. खत्म कहानी। अब ये थोड़ा सा अपर साइड में हम लोग जा चुके हैं, इतना डिफिकल्ट लेवल तक का आपको नहीं आएगा, लेकिन हम लोगों ने ऑलरेडी बुकलेट में कवर किया हुआ है, सो मैंने इसको लेक्चर में भी कवर कर लिया है। ऑलरेडी मैं आपको बता चुका था, समय सीमा यहां पर समाप्त हो चुकी है, इसके लिए हम लोग अपने आज के इस लेक्चर को यहां पर समाप्त करेंगे। हम लोगों ने आज में सीखा क्या है, सिर्फ और सिर्फ एंगल सीखे, बहुत सारा डेटा याद करने के लिए आपको हो गया है, उसको आप नोटबुक के पहले पेज पर लिख के रखें, बार-बार एक दो बार देखते रहें, जिससे आप लोग उन्हें याद कर पाएंगे। सो इसी के साथ में आज के लिए बस इतना ही, मुलाकात होगी अपनी आने वाले अगले लेक्चर के दरमियान। सो तब तक के लिए धन्यवाद।